बहादुरगढ़ में नकली नोट सप्लाई करने वाले तीन लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। आरोपियों के कब्जे से करीब अड़तालीस हजार रुपये के नकली नोट भी बरामद हुए हैं। तीनों आरोपी हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। डीएसपी अरविंद दहिया ने बताया कि दिल्ली के पंजाब खोड़ गांव निवासी मंजीत को बहादुरगढ़ की सीआईए पुलिस ने अवैध हथियार सहित काबू किया था। मंजीत की तलाशी ली गई तो उसके पास से 9,500 रुपये के नकली नोट बरामद किए गए। पूछताछ में आरोपी मंजीत ने बताया कि उसने यह नोट सोनीपत के पीपली गांव निवासी फारूक से लिए थे। पुलिस ने उसको भी गिरफ्तार कर लिया है, जिसके कब्जे से पुलिस को अड़तीस हजार दो सौ रुपये के नकली नोट मिले हैं। फारूक ने बताया कि उत्तर प्रदेश के बागपत से वो नकली नोट खरीद कर लाता था। इसी सूचना पर पुलिस ने बागपत निवासी इसरार नाम के एक सप्लायर को गिरफ्तार किया है। नकली नोट सप्लाई करने वाले गिरोह की चेन तक पहुंचने के लिए पुलिस को कड़ी मेहनत करनी पड़ रही।